You know this question, sine inverse 1 minus x minus 2 sine inverse x equal to pi by 2, then x equal to what? This question is very very important for CBSE board as well as ICSE board and jee mains. ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। jee advanced में भी ये पार्ट वाइज पूछा जाता है, किसी एक पार्ट में पूछ लेगा आपको। ये बहुत फॉर्मेट में बेस्ड क्वेश्चन है बेटा, ध्यान देना। You know sine inverse 1 minus x minus 2 sine inverse x equal to pi by 2 है, तो हम लोग ऐसा कर सकते हैं, let sine inverse x is equal to y, yes और नो। तो x is equal to क्या हो गया, साइन y, क्योंकि साइन जब शिफ्ट हो जाता है तो क्या बन जाता है, साइन y बन जाता है। अब इसको सबस्टिट्यूट कर दो यहां पे, तो क्या हो जाएगा, साइन इनवर्स 1 माइनस एक्स की जगह मैं क्या लिख दूंगा, sine y minus two y is equal to pi by two. यहां तक क्लियर है, ठीक है। अब देखो बेटा इसको, ये टू वाई है, माइनस टू वाई है, उसको अगली साइड शिफ्ट कर दीजिए, तो क्या हो गया, sine inverse 1 minus sine y is equal to pi by two plus two y. <laughs> कितना इजी है। साइन इनवर्स को शिफ्ट करते हैं तो क्या हो जाएगा, 1 minus sine y is equal to sine pi by two plus two y. Yes और no? Obviously yes. 1 minus sine y is equal to sine pi by two plus y, second quadrant हो गया ना, तो क्या लिख दोगे, अब पाई बाय टू है तो चेंज हो जाएगा, इसका मतलब कॉस टू वाई हो जाएगा। अब तुम कहोगे सर अब कैसे सॉल्व करें, ठीक है, क्योंकि यहां तो कॉस टू वाई आ गया। तो देखो बेटा मुझे ना इसको क्वाड्रेटिक इक्वेशन के फॉर्म में कन्वर्ट करना है, तो कॉस टू वाई का फॉर्मूला साइन का टर्म में क्या होता है, तो 1 minus two sine square y, yes और नो? Obviously yes. अब इसको इधर शिफ्ट कर दो, देखो ये 1 और 1 को कैंसिल कर दिया, इसको इधर शिफ्ट कर दिया, तो ये क्या हो गया, two sine square y minus sine y is equal to zero. पहले यहां तक सोच लो, कहीं गड़बड़ तो नहीं है, देख लीजिए। 1 माइनस साइन वाई को लिखा बेटा, और इसको क्या लिख दिया, cos two y. Cos two y का क्या फॉर्मूला होता है, 1 minus two sine square y, yes और नो? तो 1 minus two sine square y, 1 और 1 को कैंसिल कर दिया, minus two sine square y को अगली साइड शिफ्ट कर दिया, plus two sine square y minus sine y equal to zero. कुछ दिख रहा होगा इसमें, साइन वाई is common, तो यहां क्या लिखोगे, two sine y minus one is equal to zero, yes और नो?
You know there are the two condition. First condition is here sin y equal to 0 and second condition is 2 sin y minus 1 equal to 0. ठीक है, तो sin y is equal to क्या हो गया, माइनस वन है अगली साइड शिफ्ट कर दीजिए, टू डिवाइड मल्टीप्लाई में डिवाइड में ले जाइए। कहने का मतलब क्या हो गया कि साइन वाई की दो वैल्यू हो गई, एक जीरो और वन बाई टू, और साइन वाई किसके इक्वल था, एक्स के इक्वल था, तो एक्स इक्वल टू क्या हो गया, जीरो कॉमा हाफ। ठीक है, बहुत बच्चे कहेंगे कि सर यही आंसर हो गया, दो वैल्यू हो गई zero and half. Answer is wrong. ठीक है, पूछो क्यों? वो धमाल मूवी दिखाया था ना कि बटन दिख रहा है, बोलता हाँ सर दिख रहा है, स्टीयरिंग दिख रहा है, दिख रहा है, रेड कलर का बटन दिख रहा है, हाँ सर दबा दिया, नहीं दबाना था। <laughs> तो कहने का मतलब क्या है, यहां जो दो वैल्यू आ रही है तुम कहोगे सर दोनों इसके आंसर आ गए, नहीं आया। पूछो क्यों? क्योंकि देखो इसमें रिजल्ट दो जरूर आ रहा है, लेकिन ये दोनों को इस इक्वेशन में पुट करके देखना है कि वो सब मतलब सेम वैल्यू दे रहा है या नहीं। ठीक है, तो देखो one minus half sine inverse half minus two into sine inverse x मतलब two sine inverse half is equal to pi by two. देखो नहीं आ रहा है। तो कहने का मतलब क्या हो गया कि x equal to half does not satisfy the equation, does not satisfy the equation. इस इक्वेशन को यह सेटिस्फाई नहीं कर रहा है, तब then x equal to zero is only answer. इसका एक ही आंसर है और वो x इक्वल टू जीरो है। मेरे शीट में भी ये क्वेश्चन है एचपीएस में, बहुत बच्चों को देखा है मैंने कि उसमें दो ऑप्शन वाले होते थे, जीरो एंड हाफ लिख दिया sir, zero and half both are answer. ऐसी बात नहीं है। तो मैं फिर से रिपीट करता हूं, इसका इसमें मैंने क्या मैसेज देना चाहा कि जब सॉल्व आप कर लेते हैं तो जो भी रिजल्ट आपके पास आता है उसको उस इक्वेशन में पुट करके देखिए, अगर वो सेटिस्फाई हो जा रहा है तो आप कहेंगे सही है, अदरवाइज वो आंसर नहीं है।